हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आप एसी टेक्नीशियन हैं और दुबई आना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आज इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि दुबई में एक एसी टेक्नीशियन को कितना सैलरी मिलता है और दुबई आने के लिए उनको क्या करना पड़ता है, कहाँ पे वीज़ा मिलेगा, कैसे वीज़ा मिलेगा, सब कुछ प्रोसेस आप लोगों को बताऊँगा। तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा, छोटा सा वीडियो वीडियो आप लोग पूरा देखिएगा। बट आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर साथ में घंटी का आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आपको वर्कर से रिलेटेड वीडियो मिलती रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप दुबई में एसी टेक्नीशियन की जॉब में आने के लिए सोच रहे हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि आपको एसी का काम सीखना होगा। एसी के बारे में आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए, जैसे कि cassette AC, window AC, split AC, AHU के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। अगर जानकारी के साथ साथ आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है या आईटीआई की डिग्री है या अदर कोई डिप्लोमा है तो बहुत ही बेटर, सोने पे सुहागा हो जाएगा। ठीक है, तो आपको तीन चार एसी के बारे में जानकारी अच्छे से होना चाहिए। Cassette AC, window AC, split AC और एएचयू के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। उसके बाद आपको क्या करना है कि आपको ऑफिसों पे जा कर के इंटरव्यू देना है। जब आपके पास जानकारी रहेगी तो आप किसी भी ऑफिस पे जाके इंटरव्यू दे सकते हैं, क्योंकि आए दिन दुबई से किसी न किसी कंपनी की रिक्वायरमेंट ऑफिसों पे आती है। अब पॉइंट वाली बात है कि आपको ऑफिस के बारे में कैसे पता चलेगा कि इस समय बहुत सारे ऑफिस पे फ्रॉड हो रहा है। आप लोगों ने वीडियो देखा होगा कि ऑफिस वाले यहाँ पे भेजते हैं और लड़कों को फंसा देते हैं। तो ये बहुत पॉइंट वाली बात है, आदमी लोग कन्फ्यूजन हो जाते हैं कि कौन से ऑफिस पे जाएं। तो गाइस, अगर आपको अच्छी ऑफिस पे जाना है, चाहे दिल्ली हो, मुंबई हो, यूपी हो, चेन्नई हो, बेंगलोर हो या बिहार पटना में हो, तो आप लोगों को जानना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक मिलेगा, जो कि मैं बहुत ही डिटेल से ऑफिस के बारे में बताया है। पटना, गुजरात और बड़ोदरा, मतलब कई सिटी के बारे में बताया है। तो जो आपके नज़दीकी में है, जहाँ पे आप जा सकते हैं, समर्थ हैं, तो आप लोग वहाँ से नंबर लेकर के आप जा सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। तो ये हो गई कि अगर आपको दुबई में एसी की जॉब करना है तो आपको जानकारी एसी के बारे में पूरी होनी चाहिए। अगर आपके पास विंडो, स्प्लिट, कैसेट एसी की भी जानकारी है तो भी चलेगा। आदमी यहाँ पे आकर के एच के बारे में मतलब सब सीख जाता है। तो अब बात करते हैं कि सैलरी कितना मिल जाती है, कि अगर आपके पास जानकारी है तो दुबई में एक एसी टेक्नीशियन को कितना सैलरी मिल जाती है। आदमी लोग कन्फ्यूजन में होते हैं क्योंकि जो एजेंट और ऑफिस वाले होते हैं वो कभी रियलिटी नहीं बताते हैं। तो गाइस, अगर आप दुबई में एज ए एसी टेक्नीशियन आते हैं, बिल्कुल फ्रेशर हैं, तो आपको 1200 प्लस 200 यानी कि 1400 दरहम आपको बेसिक सैलरी मिलेगा। इंडिया में बताऊँ तो तकरीबन तीस हज़ार रुपये आपको बेसिक सैलरी मिलेगा। उसके बाद ओवर टाइम होता है, तो मैक्सिमम मान के चलिए कि आप पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये आप आसानी से कमा सकते हैं। मान के चलिए कि पैंतीस हज़ार से ऊपर ही कमाएंगे, कमती नहीं कमाएंगे। खाने पीने के बाद आपका तकरीबन तीस से बत्तीस हज़ार लाजमी बच जाएगा, उससे कम तीस हज़ार से कमती नहीं बचेगा। अगर आपका ओवर टाइम चलता है तो उससे ज़्यादा बच जाएगा, उससे नीचे नहीं बचेगा। तो ये मान के चलिए कि आप तीस हज़ार रुपये कमा सकते हैं बिल्कुल नए में, बिल्कुल फ्रेशर में। अगर आपके पास अच्छी जानकारी है, जैसे कि आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, कोई डिप्लोमा है, आईटीआई की डिग्री है, तो उसमें आपको और ज़्यादा सैलरी मिल सकती है, जैसे कि सोलह सौ से लेकर अट्ठारह सौ दरम तक भी सैलरी आपको मिल सकती है। तो इस समय एक दरम का हो रहा है बाईस रुपये पचास पैसे, यानी कि साढ़े बाईस रुपये हो रहा है एक दरम का। तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि सोलह सौ दरम के हिसाब से आपका इंडियन मनी में कितना होगा और अट्ठारह सौ दरम के हिसाब से कितना होगा। हालांकि अट्ठारह सौ दरम उसी को मिलेगा जिसके पास जानकारी और सर्टिफिकेट रहेगा। मेन चीज़ है सर्टिफिकेट आपके पास ज़रूर होना चाहिए। अगर आपने आईटीआई किया है और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपके पास, मतलब एक्सपीरियंस है तो आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, उसके बेस पे आपको यहाँ पे अच्छी सैलरी मिल सकती है। तो गाइस मान के चलिए कि आप पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये एज ए एसी टेक्नीशियन बिल्कुल फ्रेशर में आप कमा सकते हैं। ये बिल्कुल रियलिटी है और ये ग्राउंड पे। गाइस मैं हालांकि दुबई में जॉब करता हूँ और हमारे साथ में पार्टनर लोग भी काम करते हैं, तो हमारी उनसे बात होती है, तो मैं पूछता हूँ तो वो लोग बताते हैं कि हमारी इतनी सैलरी है। इसके बाद मैं वीडियो बना करके आप लोगों को बताता हूँ। हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं है कि मैं बिल्कुल फ्रॉड वीडियो बना के आप लोगों को बता रहा हूँ, बिल्कुल रियलिटी बता रहा हूँ। अगर आप लोगों को विश्वास नहीं रहेगा तो आप लोग किसी से भी कॉल करके पूछ सकते हैं कि दुबई में भैया एक एसी टेक्नीशियन कितना कमाता है। तो काफ़ी लोगों के कमेंट्स थे कि भैया मैं एसी टेक्नीशियन हूँ, दुबई आना चाहता हूँ तो कैसे हूँ। तो गाइस आप लोग बिल्कुल निडर होकर के आप ऑफिस पे जाके इंटरव्यू दीजिए, वहाँ पे सेलेक्ट होंगे तो आपको वीज़ा मिलेगा, ऑफर लेटर मिलेगा, तो वहाँ पे आप वहाँ से आप आ सकते हैं। नहीं तो अगर आप आने में समर्थ हैं विजिट वीज़ा, तो आप विजिट वीज़ा पे आकर के भी यहाँ पे जॉब हासिल कर सकते हैं। लेकिन तो उसके लिए आपको जॉब ढूंढना पड़ेगा, उसके लिए आपको ट्राई करना पड़ेगा, उसमें पैसा भी खर्चा होगा। मैक्सिमम आपका एक लाख रुपये खर्चा आपका पड़ जाएगा अगर आप विजिट वीज़ा पे आते हैं तो। टोटल मिला करके आपका टिकट, विजिट वीज़ा, यहाँ पे रूम वगैरह लेकर के ट्रैवल वगैरह सब कुछ मतलब आपका एक लाख रुपये पड़ जाएगा। तो अगर आप विजिट वीज़ा पे आना चाहते हैं तो गाइस ये रियलिटी थी। और ये वीडियो मैं काफ़ी दिनों बाद बना रहा हूँ क्योंकि आ, काम का थोड़ा ज़्यादा प्रेशर रहता है तो वीडियो नहीं बना पाता हूँ। और आ, आप लोग मैसेज करते हैं कि भाई आप Instagram पे रिप्लाई नहीं देते हैं, तो गाइस जब मैं बिजी रहता है तो Instagram पे रिप्लाई नहीं दे पाता है, इस समय काफ़ी ज़्यादा बिजी रहता है, इसके लिए बीच में वीडियो भी नहीं बनाता हूँ और इस समय किसी को Instagram पे रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ, तो उसके लिए सॉरी। मेरे को टाइम मिलेगा तो मैं आप लोगों को रिप्लाई ज़रूर दूंगा। अगर आप लोग यूट्यूब पे कमेंट करेंगे तो मैं थोड़ा जल्दी रिप्लाई दे सकता हूँ, क्योंकि इस पर यूट्यूब पे मैं हमेशा ओपन मतलब देखता रहता हूँ कि हाँ किसका कमेंट आ रहा है। Instagram में जल्दी मैं ओपन नहीं करता, इसके लिए Instagram पे जल्दी रिप्लाई किसी को नहीं दे पाता हूँ। तो गाइस हाँ, Instagram पे जिसको रिप्लाई नहीं मिला होगा उसके लिए सॉरी, रिप्लाई टाइम मिलेगा तो आप लोगों को ज़रूर दूंगा। तो नमस्कार, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई नई जानकारी के साथ। ये मेरे तरफ से ये जानकारी थी, इन्फॉर्मेशन था जो कि ग्राउंड पे है, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर किया। I hope कि मेरी जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा, ताकि और दोस्तों की इस वीडियो के माध्यम से जानकारी मिले तो आने से पहले उनको यहाँ के बारे में जानकारी हो जाए। नमस्कार, जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई नई जानकारी के साथ।